दोस्तों, अगर आपके भी घुटनों में, कमर में दर्द रहता है या फिर मांसपेशियों में अकड़न रहती है, रात को जब आप सोते हो तो पिंडलियों में दर्द होता है, तलुओं में दर्द होता है, या फिर आपकी हड्डियां कमजोर हो गई हैं, रात को नींद अच्छे से नहीं आती है, सिर में बहुत तेज दर्द होता है, स्ट्रेस, डिप्रेशन की प्रॉब्लम है, आपका दिमाग कमजोर है यानी याददाश्त में कमी है, हाथ पैर में हमेशा जलन रहती है, पेट में गैस, एसिडिटी की प्रॉब्लम रहती है, खाना अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होता, अगर आपका Immunity वीक है, बार बार बीमार पड़ जाते हैं, तो ऐसे में ये उपाय बहुत फायदा करेगा। आज मैं आपके लिए बहुत ही इफेक्टिव, पावरफुल होम रेमेडी लेकर आया हूँ, जिसके इस्तेमाल से आप इन सारी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हो। चलिए जानते हैं इस उपाय को तैयार कैसे करना है। दोस्तों, इस रेमेडी की सबसे खास बात यह है कि इस रेमेडी को बनाने के लिए नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल किया गया है, जिसका किसी भी प्रकार का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। तो जितनी क्वांटिटी आपको बताई गई है बस उतनी ही क्वांटिटी आपको इस्तेमाल में लाना है। इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको सबसे पहले लेनी है सौंफ। यहाँ पर हमें बड़ी सौंफ लेनी है। यह हमारी बॉडी में ठंडक पैदा करती है, हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करती है। इसके अलावा हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी Immunity को मजबूत करती है, पेट में गैस, एसिडिटी की प्रॉब्लम को दूर करती है, ये बॉडी को डिटॉक्स करने में हेल्प करती है। इसके अलावा अब आपको इस उपाय को बनाने के लिए दूसरा इंग्रेडिएंट लेना है, वो है दोस्तों सौंठ का पाउडर। इसके अंदर बहुत ही पावरफुल डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं। यह हमें सर्दी, खांसी, बुखार से आराम दिलाते हैं। यह हमारे Immunity को मजबूत करती है, साथ ही यह हमारे शरीर को इन्फेक्शन से भी बचा कर रखता है। अभी बारिश का मौसम है दोस्तों, और बारिश का मौसम होता है बीमारियों का मौसम। इस मौसम में वायरल बहुत तेजी से फैलती है, तो इस वायरल से बचाने में ये सौंठ आपकी हेल्प करेगा। अब आपको लेना है धागे वाली मिश्री। दोस्तों, इस तरह की डल्ले वाली मिश्री आपको बाजार से ले लेनी है और, और इसे उपयोग में लाना है। ये मिश्री बहुत ही फायदेमंद होती है, ये आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप से आसानी से मिल जाएगी। मिश्री हमारे शरीर में ठंडक पैदा करती है, हाथ पैर के जलन को दूर करने के साथ साथ सांसों से रिलेटेड प्रॉब्लम को दूर करती है। मिश्री हमारे हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाती है। कभी भी शुगर का इस्तेमाल ना करें, शुगर की जगह, चीनी की जगह हमेशा मिश्री का इस्तेमाल करें। पहले के ज़माने के लोग सिर्फ मिश्री और गुड़ का इस्तेमाल ही किया करते थे, बोरा या खांड खाया करते थे, लेकिन आज के समय में लोग चीनी खाकर बीमार पड़ते जा रहे हैं। तो बाजार से चीनी लाना बंद कर दीजिए और उसकी जगह इस तरह का मिश्री लेकर आइए। मिश्री खाओगे तो हमेशा हेल्दी रहोगे। चलिए हम जानते हैं इसको बनाना कैसे। एक बर्तन में एक गिलास दूध को गर्म करने के लिए रख देंगे। अब आपको इसमें आधी चम्मच सौंठ का पाउडर ऐड कर देना है। सौंठ का पाउडर बाजार से लाना नहीं है, ध्यान रखिएगा। आपको बाजार से इस तरह का सूखा हुआ अदरक लेके आना है, सौंठ लेके आना है और उसे घर पर ही पीसकर इसका पाउडर बनाना है। बाजार में मिलने वाला ज़्यादातर पाउडर जो है वो मिलावटी होता है, डुप्लीकेट होता है। इसमें से ऑयल पहले से ही निकाल लिए जाते हैं, जिसका फ़ायदा हमें नहीं मिल पाता है। तो आपको घर पर ही पीसकर इसका पाउडर तैयार कर लेना है और इस तरह से इसमें आधी चम्मच सौंठ ऐड कर देना है। फिर आपको इसमें ऐड करना है एक बड़ा चम्मच सौंफ और स्वाद के लिए इसमें थोड़ा सा मिश्री ऐड कर देना है। अगर आप डायबिटीज़ पेशेंट हैं तो मिश्री को अवॉइड करें। अब आपको अच्छे से गर्म होने दें, कम से कम छः से सात मिनट तक इसे उबलने दें। आप देख सकते हैं कि ये कुछ इस तरह का दिखने लगेगा। दूध का रंग हल्का चेंज हो जाएगा। अब इस दूध को मग या गिलास में छान कर निकाल लीजिए और सोने से पहले आपको सिप सिप करके आराम से पीना है। ऐसा आपको लगातार एक महीने तक करना है। आप देखेंगे कि पहले वीक में ही आपको इसका असर दिखने लगेगा। हाथ पैर की जलन की समस्या से आपको छुटकारा मिलेगी। टांगों में दर्द, पिंडलियों में दर्द हो रहा है उससे आपको निजात मिलेगा। डाइजेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आपको इससे मुक्ति मिलेगी। तो इसका इस्तेमाल जरूर करके देखिएगा और कमेंट्स करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसे लगी, जानकारी कैसे लगी। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। आपके इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।